हाय फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही लाजवाब फिश रेसिपी, जिसे आप बहुत ही आसानी से घर पे बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं ली हूँ पाँच पीस फिश। यहाँ पे रोहू फिश ली हूँ, आप चाहे तो कोई भी फिश से बना सकते हैं। अब इसे हम मैरिनेट करेंगे। तो हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और उसके बाद एक चम्मच हम सरसों का तेल ऐड कर देंगे। अब इस फिश में बहुत ही अच्छी तरह से हाथों के मदद से इसे हम लगा लेंगे। इसे मैरिनेट करके हमें रखना नहीं है, साथ ही साथ इसे फ्राई करना है। तो फिश के ऊपर चारों तरफ से हम लगा लिए हैं। अब चलिए इसे फ्राई करने की बारी। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैं एक कढ़ाई ले ली हूँ। कढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरह से हमें गर्म कर लेना है। फिर इसमें ऐड करना है सरसों का तेल। सरसों का तेल में फिश को अगर हम फ्राई करते हैं तो ये टेस्ट में और भी बढ़िया आता है। तो पहले तीन पीस फिश को हम फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद एक साइड हो जाए तो दूसरे साइड भी इसे पलट के फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस समय मीडियम टू हाई में रख के फिश को हम फ्राई करेंगे। तो चार से पाँच मिनट फिश को फ्राई करने के बाद जब हम देखेंगे कि फिश हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है, तब इसे हम रख लेंगे एक अलग जगह में। फिर इसी ऑयल में आगे का प्रोसेस भी करेंगे। तो इसमें हम ऐड किए हैं थोड़ा सा कलौंजी। उसके बाद यहाँ पे मैं बॉयल आलू ली हूँ। यहाँ पे बॉयल आलू को इसी ऑयल में थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे कलर चेंज होने तक। फिश फ्राई करने के ऑयल में अगर हम आलू फ्राई करेंगे तो ये आलू बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। तो चलिए आलू को हम थोड़ा सा फ्राई कर लिए हैं। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज का स्लाइस किया हुआ प्याज। अब गैस का फ्लेम कर देंगे लो और प्याज को बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ मिनट फ्राई करने के बाद प्याज बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है। अब इसमें एक टमाटर और एक चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करके इसे भी अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ी देर इस तरह से फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और ऐड कर देंगे मसाला। तो मसाला में आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटे चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधा छोटे चम्मच जीरा और आधा छोटे चम्मच धनिया ऐड करके थोड़ा सा पानी छिड़क देंगे। इससे मसाला हमारा जलेगा नहीं। तो चलिए अब इसे अच्छी तरह से हम कुछ देर फ्राई कर लेते हैं जब तक कि ना तेल निकलने लगे। और ये सारे प्रोसेस हमें गैस का फ्लेम लो में रख के ही करना है। इस तरह से करने से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। तो चलिए मसाला हमारा फ्राई हो गया है। अब इसमें हम पानी ऐड कर दिए हैं। पानी इसमें हम दो कप ऐड किए हैं क्योंकि ज़्यादा हमें झोल नहीं दरकार है, थोड़ा सा ही इसमें झोल रहेगा। अब इसमें आलू हम ऐड करके थोड़ा सा कवर करके पका लिए हैं। कवर करके पाँच मिनट हाई फ्लेम में पकाने के बाद जो फिश हम लोग फ्राई करके रखे थे वो इसमें ऐड कर दिए हैं और इसमें दो तीन उबाल आने तक हम फिश को बॉईल कर लिए हैं, फिर गैस ऑफ करके गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। फ्रेंड, इससे पहले भी और भी कई सारे फिश रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अभी आपके एंड स्क्रीन में जो फिश रेसिपी दिख रहा है वो भी बहुत ही अच्छा रेसिपी है, आप उसे चेक करके एंजॉय कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। Thank you.